Hello Friends छल्ए आए अज़ हम फ्रूट स्गाते हैं तो चले हाएं धिर फ्रूट स्काते हैं अरे ये क्या ओरेंज के अंदर आइस्क्रीम मैं अनार भी कटती हूँ अनार में भी आइस्क्रीम अब इसके स्लाइस करके देखते हैं चले हम इस ओरंज को काटे है अदे वाँ ये तो आइस क्रेम है चले आए अब हम अनार को काटके देखते हैं कि ट्रेंच है हमारी फरुट आइस क्रीमन को फ्रूट में बनती है झाल झाल चले हाएं फिर से ट्राइ करते हैं वाँ क्या बात है वह में जाते ही गुल गई इसे कहते हैं देसी जैका तो चले हाएं हमें आपको इसको बनाने का तरीका समझाती हूँ सिबसे पहले आप औरेंज पें से काट लेंगे इसको बिना इसको नुक्सान पुंचाए हम इस तरीके से अराम अराम से इसको काटेंगे इसको बूता निकालेंगे औरेंज पूरा फाली कर लेंगे इसको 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 बिल्कल भी वोना हो वैसे तो आप कोई भी फूर्ट्स यूज कर सकते हैं आइस्क्रीम की फिलिंग के लिए बट्थ हम यहाँ पर मैंगो यूज कर रहे हैं मैंगो को हम चुट-चुटे स्लाइसिस में काट लेंगे ताकि इसे हम ब्लेंडर में ब्लेंड कर पाएं वैसे तो आप किसी भी फूर्ट्स में इसे बना सकते हैं पर मैं ज्यादा तर इससे मैंगो एपल स्टॉबरी में बनाती हूं और जब फूर्ट्स खाने का ना मन हो तो मैं इसे ड्राइफ्रूट्स में भी बनाती हूं और सिरफ ड्राइफ्रूट्स में उसमें डालती हूं हम एक लिटर पूल क्रीम मिल्क लेंगे और तब तक उसे पकाएंगे जब आदा ना हो जाए मैंगो को चुट चुट स्लाइस करके हम इसे बेंडर में दानेंगे हम इसमें छोटी एलाइची के दाने जो निकाल के लाइची से दस अलाइचीयों के इसमें डालेंगे मैंगो को एक लाइस हम चक लेंगे अगर खटा हो तो इसमें हम शुगराइट करेंगे इसमें बिना पानी ढालेवे हम ब्लेंडर में स्पेस्ट मना लेंगे कि अालेवे दो खालेवे झालेवे ऑलेवे झालेवे यजँ छरेवे कर दो कर दो कहाई रहाओ अल्मुस्ट हो चुका है, अब हमें स्मेट करेंगे चोटी ऐलाइची के इसता अल्मुसिस्टिक्स काजू स्मेस संदेंस मिल्क बढ़ बलुटीटिक्स केंदर हो धोया की काजुका और यांद संदेंगे लिए स्टैंसीथ petty मिल्कूप़ स्टैंसेट無क्र स्टैजिक्स क्योंने सेरा नष्षित आफ्रम अब हम इसे फिर से बॉइल करेंगे तब तक के जब तक के जितनी इसकी कौंटिटी अभी है ये और हाफ हो जाए हम इसे कीम की जैसे गाड़ा बनाना है अब हम इसे ठंडा होने देंगे मिल्क जब पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तब हम इसमे एड करेंगे जो हमने मैंगो बनाया मिल्क जो हमने बॉइल किया था अब पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है अब हम इसमे मिक्स करेंगे मैंगो बल्क मिल्क जब बल्क करेंगे मैंगो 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 बल्क करेंगे मै अब ये देखिए अच्छी तरह कैसे मिक्स हो चुगा है इसमें और ये देखिए हमें इस तानाव का कुल्फी के लिए इतना थिखी चाहिए अब हम इस कुल्फी मिक्स को जो हमने पहले से फ्रूट रेडी करके रखे हैं उसमें हमें से फिल कर देंगे अब हम कुल्फी मिक्स को इस और इंज में फिल कर लेते हैं एक स्पून से हम इसे चारो तरफ ऐसे मिक्स कर लेंगे ताकर ये सही तरीके से इसमें थोड़ा से इसके उपरन पिस्ता जो है स्प्रिंकल कर देते हैं अब इस पर हम इसके बागी हिस्सा लगाके कवर कर देते हैं और इसे फ्रीज कर देंगे अब यही सेम तरीका हम अनार के साथ करेंगे आप इसमें फ्रूट्स अपनी पसंद से भी ले सकते हैं और जो पर हमने बनाए वो मैंगो फ्लेवर का बनाए आप चाहें तो आपको जो फ्रूट्स पसंद हो आप उसका भी बना सकते हैं करें लेवार हम जो आपको बनाए लाग है अ कि लेविके लेवार है करें लेवार है वो जो एलेवार लुछ मैंशी है यह जह की ताहिए ट्रोड में आपक्सक्ततों के नीचे हमें किसी बावल Rica को में छोथे एकसी काप में से रखना होगा और से उम फ्रीजर में रखे गेंगे 3-4 गुंटे के लिए हम इसे कम से कम डी फ्रीजर में रखेंगे ताकि रीफ्रीज हो जाए अब हम इसे फ्रीजर में देखें इस तरीके से रख रही है अब इसे इसे चार से पांच गुंटे बाद निकालेंगे ताकि अच्छी तरीके से जो हमारी कुल्पी मिक्स है वो फूट्स में कुल्पी की शकल ले जाए प्रेंट्स आपको कैसे लगी फूटा इसक्रीम कमें प्लीज बताईएगा थैंक यू फॉर वाचिंग देशिज आइका